लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया कि गूगल कुरूर रेट क्या है और कौन-कौन से स्टेप्स को फोलो करके आप गूगल कुरूर रेट को इंक्रीद कर सकते हैं अगर आप इसके बारे में जानकार लेना चाहते हैं तो आप पिछली वीडियो पर विजिट कर सकते हैं आज हमारी जे वीडियो आउट रेडियो वेपेज लोडिंग टाइम पर होगी इसको इंप्रूव करने के लिए मैं जो आपको फोलो करने होंगे जिससे आपके वेपेज की वेपेज जल्दी से ओपन हो जाएगा इस बात को क्लियर करने से पहले हम पेज लोड स्पीड के बारे में देखते हैं अउफेज हो पेज जलोड Черफ येस लोड स्पीड की वेपेज की स्पीड भी को से लेके जाने में सकक्सास्पूला रहां अउफेज होसाज के तो आपकी वेपेज फेज परफ्यार आप्थार्ट के लिए सॉस्केस%. friends हो सके तो आपकी website एक second के under open हो जानी चाहिए तो आपकी website perfect है में आपको जह पता होना चाहिए friends below one second is equal to perfect one and three seconds is equal to above average three and seven seconds is equal to average three plus seconds is equal to very poor friends अगर आपकी website seven seconds से ज्यादा time ले हैं तो आपकी site पूर है तो आपको कुछ steps को follow करना है जिससे आप website की loading speed को decrease कर सकते हैं पहले आपको website की speed चेक करनी चाहिए कि कि इतनी speed में हमारा page open होता है तो फिर आपको वो page की speed को decrease करना है कि आपका website के site जल्दी से जल्दी खुल सके 10 अब अब हम points देखेंगे कि कौन कौन से points हमें follow करने हैं first point है no use of no use of background second point है ads limit third point है improvement of amaze structure next point है select best host select के spell में स्टेखेंगे sorry next point है no use of pop-up next point है use of up-to-date software next point है use under limit of updates next point other points में मैं आपको कुछ points बताऊंगा जो कि website की loading speed को decrease करने में successful हैं जे points आप follow करके website loading speed को decrease कर सकते हैं देखें फ्रेंट्स सबसे पहले में first point को देखते हैं no use of background amaze मैंने देखा बहुत से new blogger अपने blog की template की background में amaze लगा लेते हैं जे बिल्कुल गल्थ हैं एक amaze में जितनी ज्यादा amaze होंगी एक website के page में जितनी ज्यादा amaze होंगी आपकी website उतना टाइम ही खुलने में open होने में लेगी फ्रेंट्स नॉर्मली हर template का background white color का होता है लेकिन फिर भी आप चाहो तो उसका color change कर सकते हैं लेकिन amaze से add करने से आपकी website की speed increase हो जाएगी आपकी website ज्यादा time लएगी गर आप उसमें कोई amaze को select करते हैं जैसे friends हम देखिए Google पर गए और जहां पर हमने backlinks के बारे में supposed देख रहे हैं water backlinks benefits and types को search करते हैं तो आप देखेंगे water backlinks benefits and types let's talk engineers का article आजें इसके उपर हम click करते हैं तो देखेंगे आपके पास ये page खुलेगा ये देखिए इसके page के background color है white आप चाओ तो जे color change कर सकते हैं पर जहां पर background पर कोई भी amaze select करें तो आपकी website open होने में ज्यादा ताइम लगें देखिए friends अब next point है ads limit blog for adsense ads लगाने की वी एक limit होती है Google adsense के rules के according एक page पर 3 ads से ज्यादा नहीं होनी चाहिए लेकिन कुछ bloggers को इसके बारे में पता नहीं होता और वो ज्यादा से ज्यादा ads को use करते हैं इससे friends आपका account भी reject हो सकता है आपको 3 से ज्यादा amazes को add नहीं करना जाहिए अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी website open होने में ज्यादा time लगाएगी next point है improvement of amaze structure जब आप content की amazes को upload करते हैं तो उसके size और format की और भी द्यान देना चाहिए आपको 2000 PXY की amazes को upload नहीं करना चाहिए जितना amazes का size बड़ा होगा उतना ही time webpage open होने में लगेगा और friends इसके साथ सर आपको एक webpage में ज्यादा से ज्यादा amazes को add नहीं करना हो चाहिए और दूसरी तरफ format को देखते हैं जब आप pick किसी भी pick को amazes को upload करते हैं तो उसकी format jpg होनी चाहिए आप png भी use कर सकते हैं पर old browsers इसे fully support नहीं करते हैं देखिए इसके बाद next point है select test host ब्लॉग की loading speed का कम ज्यादा होना ब्लॉग के hosting provider पर भी depend होता है अगर आप blogger.com पर हैं तो आपके अपने ब्लॉग की loading speed की चिंता करने की जरूरत नहीं है क्यूंकि इसको Google खुद ही host कर देता है और आपको Google की services पत ही है कि हमेशा बढ़िया ही होती है select best host के बाद no use of pop-up इंटरनेट पर बहुत pop-up हैं जो की fast loading spot करते हैं लेकिन मैं आपको pop-up यूज ना करने का suggestion देता हूं क्योंकि mobile पर browser javascript को support नहीं करते और आल्मोस्ट सवी pop-up जावा सक्रिप्ट को जावा सक्रिप्ट से बने होते हैं अगर आप इसको यूज ना करें तो और इस इसके मतलु कि यूज ना करें तो और और वाले मैसल्द्स जो मैंने बाकी के मैसल्स बताएं उनको follow करें तो आप अच्छा तो आपकी website जल्दी ओपन हो जाएकि जिन bloggers को इनके बारे में पता है वो इनका यूज नहीं करते हैं तो फ्रेंट्स आपको भी इसका यूज नहीं करना चाहिए नेक्स्ट पॉइंट यूज ऑफ अप्टूडेट सॉफफ़ेर पैपेज लोडिंग स्पीड को इंक्रीज करने के लिए आपको अप्टूडेट सॉफ़ेर यूज करने चाहिए मतलब कि जब भी कोई सॉफ़ेर का नमा वर्जन आये तो आपको उसको इंस्टॉल करना चाहिए और अप्टूडेट सॉफ़ेर यूज करने से आपका पैज जल्दी ओफन होगा सो आगे से फ्रेंट आप जब भी कोई भी सॉफ़ेर यूज करने हैं तो उसके न्यू वर्जन को अप्टेट कर लिए नेक्स्ट पॉइंट है यूज अंडर लिमिट ओफ विजिट्स फ्रेंट व्लॉग पर पर जयरूरत से ज्यादा विजिट्स का होना भी विजिँट के लोडिंग टाइम को इंक्रीज करता है जहां तक हो सके आपको सिर्फ जरूरी विजिट्स को ही शो करना चाहिए बिना यूज वही विजिट्स को अपनी पोस्ट में से एक्जिट कर देना चाहिए अगर आप अनन्सेसरी विजिट्स को एक्जिट कर देंगे तो आपकी वेबसाइट खुलने में कम समय लेगी इसके बाद फ्रेंट्स, अदर पॉइंट्स वेबस लोडिंग स्पीर की परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने के लिए आपको हाइपर टेक्स ट्रांसफर प्रोटोकोर उकेस्टिस को मिनिमाईज करना चाहिए और इसके साथ साथ ही आपको चाहिए कि आप कॉंटेंट डिलिवरी नेटवर्क्स को यूज करें और फ्रेंटस आपको और फ्रेंटस आपको वर्क्स करना चाहिए विद प्रॉपर फ्रेम से ठीक है फ्रेंटन जेपूंस है आपको फोलो करने है जिससे आप का पेस्ट का पेडिक जल्दी ओपन होएगा हो ऽर फ्रेंट नेक्स्ट विडियो व्हाँ होगी कि करा सकते हैंं इसके बारे में इंफिरमेशन लेनी के लिए आप में नेक्स्ट वीडियो पर विजिट कर सकते हैं ऐस वीडियो को शेर करें और शात्री Combosah सब्सक्राइब झाल